हाई फ्रेंड्स तो कैंसे आप सब उमीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे मैं धीरेच कुमार्ट स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन और फ्यूचर में दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकिया है प्रशनावली सिक्स का भी स्काप पह क्वेशन नमबर वन में क्या बोला है इसमें बोला है त्रिभूज ए बी सी में रेखा डी आधार बी सी के समांतर है एडी अनुपाते एबी बराबर एक अनुपाते तीन है यदि एसी बराबर चार हो तो एई का मान ग्यांत कीजिए तो पहले जो आपकी आकृती दी गई ह आप उसको बना लेजे तो चलिए हम सबसे पहले आपके आकृती को बना लेते हैं आकृती क्या दिया गया है देखिए यहां पे तो सबसे पहले एक ऐसा रेखा बना लेजिए ठीक है अब इस आकृती बनाने के बाद आपको क्या करने बीच में एक और यहां पे इसमें दो को त्रिभूज दिया लगा कि पहला तिर नहीं तक को गया तो इसमें पूरी आकरती दिए आकरती का जो भूजाएं त्वरू जाओं कोमानलीजिए यह है यह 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 क्या है और यह क्या हैं और यह यह तिंहじゃ बारे में बहुत डीपली बताया है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया गया है आप उसको भी जाकर वहां से देख लिए ठीक है तो इसमें दो त्री यह आपका सरचना हो गया अब सरचना में जो जो मान दिया गया है मलब जो प्रस्ण में दिया गया मान उस को लिख लीजी उसके सानचना द्वारा उसको हम हल कर लेंगे तो पहले क्या-क्या दिया है मुसको लिख लेते हैं यहां लिक्या-क्या दिया है कि क्या दिया है देखे última और अधार चार भी सी के समांतर है ठीक है उसके वाध लिए अनपाते एभी क्या दिया दोस्तों अधिक कि अनपाते कि यहां पर अनपात एभी अध्य हो एड़ी अनपाते एभी बराबर एक अनपात तीन कि यह है यह को मान ग्याद करते करना अब क्या करनाए चली दिखें जो दिया गया हमने तुसको लिख लिए अब आपको क्या कर रहा है देखे यह आकरति द्वारा मिसको हल करेंगे ठीक अब आकरती जैसा बोल रहा है वैसा हल करिए एक बात आध्यांद की दोस्तों इसमें दो त्रिभूज बन रहे हैं पहला त्रिभूज बन रहा है दी दूसरा तरिभूज बनदा एबी सी तो अर्थात हम कह सकते हैं जब क्या जब तरिभूज एबी सी या त्रिभूज एडी ए टिक है लिखे त्रिभूज एडी ए ठीक है एडी ए समरूप हो क्या हो इसको समरूप बोलते हैं ठीक है यह एसे थोड़ा करके ऐसे उठा दीजिए उपर समरूप हो किसके त्रिभूज एबी सी के किसके ए बी सी के तब आप क्या करेंगे ठीक है ध्यान दीजेगा जब त्रिभूज एडी ए हमने यहाँ लिखा फिर समरूप हो वो किसके ABC यानि सम रूप का वंलब रूब कऊने रूप इनका जो में pleased कि जOW होगी की मैं मिलाब जो होगी वह क्या होगी समाने कि यह फूर कि मैं क्या होथा थीनों कोड़ो कमान 모습 होगा चैय झाय क्या होता एक इस्थ तो तो इनकी जो आकरती हैं आपस में क्या है यह समान है अब आपको क्या करना है जब समान है तो जो छोटी भूजा है उसको आपको ऊपर लिखना है जो बड़ी भूजा है उसको आपको क्या करना है नीचे लिखना है नहीं समझे चलिए समझाते हैं देखें यह जो ए और क्या ह दी यह सोटी तरिभूज है तो छोटी तरिभूज की जो और है उसको हम कहां लिखेंगे ऊपर या explains ए डी क्या है ए दी उसके बाद नीचे क्या लिखेंगे बड़ी त्रिभूज की भूजा किसकी हम लिख लेंगे बराबर लगाएंगे अब दूसरी भूजा चलते एं चोटी स्सको लिख लिघाए फिर कि अपान कर दिजिए अपान में किया बड़ी भूजाओं लहां किया है एसी जorig नीचे लिखिए A C अब ध्यान दीजिए हमें भुजाएं मिल गई अब जब भुजाएं मिल गई तो भुजाओं का मान भी दिया गया देखिए मान दिया है है ए बी मान दिया है का पूच़ा है चल में अब चलिए हम मान को रखकर हल रखे है पहला मान यह ऐंडिका है क्योंकि еडि का मान कितना होगा से उपर में रखें से एक नीचे क्या है AB का मान कितना होगा तीन ये जो पहला मान किसका है AD का दूसरा वान जो trata manifest का झाल उसा है टो जो एसे मानों कितना है तुर सबिकर सबारा है 367-2001 अब क्या करना है इसका गुड़ा करम करना है तिक द्यान दीजे अगर हम कि इसका यहां गुड़ा करते हैं इसका यहां गुड़ा करते हैं तो तीन कहां चला जाएगा बटे में तो चार बटे निकल जाएगा आपका आप यहां आप क्या हो जाएगा एंसर कर देना है कैसे होगा एकसे सरफण है् Definite को जब भी ऐसा आप से पूछा जाए कोई मान दिया रहे तो आपको क्या करना है चोटी भुजाओं को उपर लिखना बड़ी भुजा को नीचे लिखना और जो मान दिया है उसको रखकर एंस और को आसानी से निकाल ले ना है तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट की तरफ चलते हैं क्या नंबर टू कि अब देखिए दोस्तों क्या नंबर टू में क्या बोला है इसमें बोला है चित्र में एडी ी कामा कोण b a c की समद्ध्योभाजक हैं क्या है कोण b a c की समद्ध्योभाजक हैं तता a b बराबर 6 cm a c बराबर 5 cm तता b d बराबर 3 cm तो dc का मान ग्यात हैелиसमें आप से क्या पूछा है । नबर लिए जो चित्र दिया है चित्र बनाने के बाद हम इस question को हल करते हैं ठीक है तो चित्र कैसा दिया दिखिए हम पहले चित्र को बनाएं एक आकरती आपकी दी गई है है यह आपका आकरती है उसके पॉयाब हम क्या क्या को लिखेंगे घैने चले उसको लिख लेते हैं त्रिफूज की जो भुजा है यह क्या है यह यह आपकी भी है यह आपका सी है और यह कितना ड़ी अब भुजा लिखने के बाद इसकी कुछ माप दी गई ठीक माप क्या दी गई है चाहां एवी से पी कि दूरी कितनी दी गई च्छ सेंटीमिटर कितना दिया गया है च्छ सेंटीमिटर और यह कितना दिया गया बीडी बीडी जो दिया गया वह तीन सेंटीमिटर कितना दिया गया यहां से यहां तक तीन सेंटीमिटर और यह जो एसी है जो एसी कितना सेंटीमिटर है पांच सेंटीमिटर ठीक है यहां स किसका मान पूछा है आपका डी सी यह मान दिया यह भी दिया यह भी दिया लेकिन यहां से यहां तक आपकी दूरी पूछी है डी सी का मान ग्यांद करना है तो डी सी का मान कैसे ग्यांद करेंगे दोस्तों चली हम हल करते हैं तो पहले जो दिया है उसको आप लिख लिए तो दिया क्या है आपका दिया must देखें यहां से स सेंटीमेटर तो यहом लिखें यहां यहां लिखें बराबर 6 संहते ही डीया है कि आपका पांच सेंटीमीटर तक है...? V G 3cm अब आपको पूछा क्या है DC के बराबर को क्योंकि आपसे Cinc पूछा है अप कैसे हल करेंगे ध्यान दिछे इसमें भीnaireूरीज हमने बताया है दोस्तों इस तेकि समरूब आकरती ले देंगे यह तीरीभूज यह हमेशा जो होते हैं वो किसमें होते हैं समकौर्ण सम्रूब में सब्सक्राइब क्यार क्या लेते हैं बराबर में लेते हैं बठे में कैसे हल करेंगे ध्यान दीजए जब तिरिभुज क्या हो समरूप तो कैसे हल करते हैं आगे देखिए हम बताते हैं ठीचें यहां लिखिए जब पहला त्रिभूज क्या है आपका पहला त्रिभूज है ए बी डी यहां लिखे त्रिभूज ए बी डी टीक है क्या हो समरूप हो इसको हम क्या बोलते हैं समरूप टीक है ए बी डी समरूप हो किसके ए डी सी के त्रिभूज ए डी सी के त्रिभूज ए डी सी के तब हम क्या करेंगे ध्यान दीजिए तब आपको क्या करना होगा जब त्रिभूज ए बी डी समरूप हो त्रिभूज ए डी सी के तब आपको क्या करना है देखे हम ए बी यह बड़ी यह भूजा लेंगे A, B के हम बट्टे में क्या लेंगे B, D इस तरफ लेंगे ठीक है फिर इसके बाद A, C लेंगे और B, D, C लेंगे क्योंकि D, C का मान पूचा A, C दिया है A, B, B और यहां से इसका मान हम निकाल सकते हैं ठीक है तो आप क्या लिखेंगे यहां पर ab самu dallबिग कूछ अब नीचे क्षें ग्या बी टीए क्या लिखेंगेlichen क्या भी डी टीक है क्या cha लिखेंकेट बीख़डी लिखनेकर अब को बराबर करने गांथ दूसरे तिर्फूच का लिख लिए पहली बुच बड़ी भुझा तो इसका महल भूजा है एसी त examining human shop यह दिखिए अब डिसी क्योंकि यह भूज़ा यह भूजा यह भूज़ा सब क्थैंप क्या है समरूप जब डिया रहे कोई समरूप के रूप में दिया रहे तो आप बना लिया करिए बनाने के बाद आपको जो जो मान दिया है उसमें रख देना end जिएले हम मान को आप क्या करते हैं रख देते है तो देखिएAI अबी अभी आप बराबर कितना दिया दोस्तों पांच और नीचे कितना है डी सी तो डी सी आपसे पूछा है डी सी को आपको ऐसे ही लिख देना है अब इसमें क्या करना है ध्यान दीजे आपको देखें कर जाएगा तीन दूनी च्छा कितना हो जाएगा तीन दूनी च्छा आपको निकालना क gitu कहाँ कितना हो जाएगा दो पांच बटे कितना हो जाएगा बटे 2 सेंटalo मेटरीextos बचेना हो जाएगा दो से भाग देंगे आपका यह सिए तक की निकलेगा निकलेगी दो दस्मलों पांच सेंटी मीटर यही आपका क्या हो जाएगा एंस्वर हो जाएगा ठीक है इसी को आपको कर देना है एंस्वर समझाएं दोस्तों तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्येस्टन की तरफ चलते हैं क्येस्टन नमबर त्री अब देखिए दोस्तों क्यूस्टन नमबर त्री क्या बोला है क्योश्टन नमबर थ्री में बोला है किसी त्रिभूज PQR की भुजाओं PQ और PR पर क्रमसब बिंदू E और F इस्थित है निमनलिखित में से प्रतेक इस्थिती के लिए बताए कि क्या EF समानांतर QR है आपको यही बताना है कि जो EF है भुजा QR के समानांतर है या नहीं है ठीक है और आप किसे इसमें तुईन क्यक्यों दिआ गया है सभी महान कुछ Rachel ना कुछ दिया गया है और सभी जो आकरती होगा में इंक ही होगा टो चल यह पहले हम आकरती को बना लेते हैं आकरती बनाने एक बाद तो हम क्योस्टन को हल करते हैं ठीक है तो इसकी आकरती जो होगी दोस्तों वह हम बनाते हैं आकरती से हम वही त्रिभूज होगा जैसे आपने पहले बनाया पहले वालों क्योस्टनों में वैसे इसकी एक त्रिभूज बना लिए अब त्रिभूज में जो होगा इसमें एक और आकृति बने एक छोटा थी भूज रहाएंगा थिक है तो ऐसे आपको बना देना है अब जो यहह पहला है क्या एहां नहीं पूछा है जो ये पूछा है समरूप है या नहीं है देखे यद हमारे जो एंसर आएगी बराबर आएगी तो समरूप है नहीं आएगा तो समरूप नहीं है दिये गए जो मान हैं उनके हिसाब से तो चलिए हम अब पहला question तीसरे का हल करते हैं सबी question में यही आकृति रहेगा सिर्फ आपका बदलेगा तो क्या मान आपका मान दिया गया है तो मान आपका क्या SECRET हो मुझा को लिख लेते हैं क्योपर ведव करतें और आपको इसमें यहीं बताना है कि आप है क्या है तो पहले में दिया है उसको लिख लेना ठीक है तो पहले में दिया है उसको आप लिख लेजिए चले दिया है क्या PE क्या दिया है दोस्तों यहां पर PE तो PE बराबर निकालेंगे कितना निकलेगा 3.9 cm तो यहां लिख देते हैं 3.9 cm फिर दिया है EQ तो यहां लिख दीजे EQ बराबर 3 cm फिर क्या दिया है PF तो यहां लिखे PF बराबर 3.6 cm फिर और क्या दिया दोस्तों FR बराबर दिया है 2.4 cm जो जो आपको दिया था हमने इस question में दिया है वह हमने लिख दिया अब आपको करना क्या है यह बताना है जो EF भुजा है QR के समनांतर है या नहीं है तो कैसे हल करेंगे चलिए देखिए अब बता दे समरूपता का रूल फालो करेगा अभी जैसे हमने इसके पहले बताया पहले वाले question में वैसा इसमें भी होगा तो समरूपता का रूल में हम क्या करते हैं लिखते क्या है जब त्रिभूज पी ए एफ ठीक है यहां लिख दीजे आप पहला छोटा त्रिभूज लिखेंग उसके बाद बड़ा जब त्रिभूज क्या पी एफ कि सम्रोप हो त्रिभूज पीक्यूंत्र क्यों तक इन कि यह जब त्रिभूज पी ?। पूज पी आर खे तब आप क्या करेंगे सबसे पहले छोटी भूजा तो छोटी भूजा क्या है फीए। तो उपर क्या लिखेंगे आप P E अपान नीचे क्या लिखेंगे E Q ठीक है बड़ी भूजा यहां इसकी लिखें दुसरी नीचे लिखें E Q ठीक है क्योंकि हम को क्या ग्यात करना है यह एक दूसरे के समरूप है ने जब समरूप की बात कर देगा तो पहले P E लिखें फिर य तक पहले ग्यात क्योंकि इसी रूप में मान दिया है इसलिए हम इस रूप में लिख रहे हैं ठीक है अब एफ और रखने के बाद आपको क्या करना है इतना आप जब कर लेंगे तो जो मान दिया है उसको आपको इसमें लिख देना है तो चले दिखें यहां पर P E P E का मान दिया है 3.9 बटे E Q E Q का मान दिया है 3 बराबर देखें 3.9 बटे दिया है 3 बराबर P F तो P F का मान दिया है 3.6 बटे अब आपको आपको से यहां क्या दिया है F F R का मान दिया है 2.4 बटे समरूपता में हम उसी के अधार पर मान रखेंगे जिस रूप में मान दिया रहेगा जैसे आपको P E देकर फिर P Q देगा तो आपको उपर P को हल करना ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है ध्यान दिजे काट देना है तीन से काटेंगे इसको तीन एक तीन तरीक्का नव बीच में दसमलों लगा दिजे इसको काटेंगे क्या एगा दसमलों कर जाए कि यहाँ एक अंक पर शुक्वह यहां भी है तो इसको काटेcks 12 से भाग करेंगे तब कितना आएगा तो दो कादूब बचेगा यहां पर दसमलों लगां दो पंचे दस्त तो यहां देखेंगे एक दसमलों तीना इधर एक तो पांच आए तो यह इक्क्वल नहीं नटवारान जब इक्वल नहीं है तो हम क्या कह सकते हैं जो ए एफ हो आर के समानाशनतर नहीं है यहां नहीं है तो आफ लिख दीजिए अप beton कि अता जो यहीं कु फुजा मत्त फुजा ना स्वरी एफ है कि इस भूजा क्या क्युआर के में नहीं है chilling है तो यही आप क्या हो जाएगा इसी रूप में आपको करना था यदि आपका ये बराबर आ जाए गहां हल करने अदरे पे तो समानतर है बराबर नहीं आएगा तो समानतर नहीं है तो छले हम दूसरे पालते के दूसरे के चलते हैं चले देखें लेते हैं अभिशे दूसरा कि आहँएं कि आप देखिए दोस्तों क्यों तीयक का दूस्तों है चीथि ग्षाट में तीसरे का दूसरे में क्या दिया उसको आप लिख लेजिए है तु कि तीसरे के दूसरे में दिया आपका पी बराबर फोर सेंटीमीटर चले हम पहले लिख लेते हैं ठीक है इसमें भी आपको समानांतर है या नहीं सीध करना है तो क्या सीध करना है कर दिए लाना समानांतर है तो है आपको बताना है ए समानांतर ट। Q अर टीक है और पाले में ता दूसरे में पी नहीं सब्सक्राइब यह भी हिए तो चलिए हम इस आकृति को बना लेते हैं ठीक है अकृती को बनाने के बाद इसके हम भुजाओं को लिख देते हैं, तो यह A हो जाएगा, या तो P कर दीजे, P की रूप में दिया है, यहाँ पे P लिख दीजे, इसको Q कर दीजे, इसको R कर दीजे, इसको E कर दीजे, और इसको क्या कर देना है, F कर देना है, ठीक है, P, Q, R, E, F, अब आपको क्या करना है, जो ज एक कितना दिया है इसमें भी दिया चार सेंतीमीटर ठीक है तो लिख लिजिए पी इबनाबर चार सेंतीमीटर फिर क्या दिया है कि पी इइभर कि रख चार दसमलव 55aca santa सेंटी मीटर उसके बाद क्या दिया है और एफ बराबर नौ सेंटी मीटर ठीक है यह सभी आपके मान दिये गए सभी भुजाएं दी गई है अब इन भुजाओं को लेकर क्या करना है आपको हल करना है सेम प्रोसेस वही रहेगा दोस्तों जैसे आपने तीसरे के पहले में किय है वही तीसरे के दूसरे में भी करना है तो चलिए आगे हम हल कर लेते हैं लिखना क्या है आपको जब तुरिभूज क्या क्या हों समान हो किसके के समरूप हो किसके ही क्यू आर तो यहां पर लिख दीजे जब तुरिभूज पी एफ समरूप हो पी त्रिभूज पी क्यू आर के तब तब क्या होगा ध्यान दीजिए तब आपको क्या करना है यहां पर लिखना है पहले इस भूजा को ठीक है किसको लिखना है पी इओपर रहेगा और नीचे क्या रहेगा aq जीस रूप में मान दिया रहा है उसी रूप में आपको लिखना है देख़े एक शाव यहां लिखिए aq उसके बाद बराबर कचछ听 लगाएंगे फिर किस रूप में मान दिया है a-f ठीक यहां कि पी-ए- तो ऊपर रहा है का पी और फ और नीचे आपका क्या हो जाएगा फ र ठीक है यहां नीचे हो जाएगा फ र इतना लिख लिए अब जो जो मान दिया है उसको आप यहां पर रखकर हल कर लिए तो चलिए पी-ई-पी-व कमान दिया है चार बटे meansq q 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 तूपर क्या हो जाएगा एक जीरो बल जाएगा तो चार लिखेंगे यहां पर जीरो क्या अब करेंगे बढ़ा देंगे और नीचे कितना हो जाएगा आपका 45 टिक और बराबर में इधर क्या है आठ बटे 9 तो चलिए दोस्तों देखिये इधर हो सकता है कुछ कटे तो विए तालिश तो इधर बचहेगा आठ बटे नौ आपको लिग दैना आठ बटे नौ और बराबर में भी कितना है आठ बटे नौ तो देखिए यह आपस में क्या है बराबर है तो यह आपको कहा सकते हैं जो यह इएफ इएफ भुजा है वो qr के क्या है समानतर है तो लिख दीजें यहां पर दोस्तों अतह कि अतह इएफ कि भुजा कि इएफ भुजा कि क्यू आर के कि समानतर है बस यही आपको इसमें लाना था ठीक है तो यह क्या है समानतर है तो चले दोस्तों हम तीसरे का तीसरा क्योस्चन देख लेते हैं ठीक है अब देखें दोस्तों क्योस्चन नमबर तीसरे का तीसरा तो तीसरे का तीसरा भी जो आकरती होगी आपका वही रहेगा पहले आप आकरती को बना लेजिए उसके बाद जो जो मान दिया गया उसको आप लेख लेजिए ठीक है तो हम यहां पर आकरती को बना देते हैं ठीक है आकरती की सबी भुजाओं को भी लिख देते हैं भुजा क्या है आपका यह है यह आपका यह क्या है यह आपकी आकरती है अब आकरती बनाने के बाद जो जो मान दिया है उसको हम लिख लेते हैं तो यहां लिखे दोस्तों दिया है क्या क्या दिया है उसको हम लिख लेते हैं तीसरे के तीसरे question में ठीक है तो इसमें दिया क्या है PQ पहला क्या दिया यहां पर पहले दिया आपका PQ PQ बराबर दिया है एक दसमलो दो आठ सेंटी मीटर ठीक है यह PQ बराबर हो गया उसके बाद क्या दिया है पी आर तो यहां लिखेंगे पी आर बराबर कितना दिया है दो दसमलो पांच च्छ सेंटी मीटर ठीक उसके बाद क्या दिया है पी यहां लिखिए पी यह बराबर कितना दिया है जीरो दसमलो एक आठ सेंटी मीटर उसके बाद क्या दिया है पी एफ तो यहां लिखेंगे दोस्तों पी एफ वराबर जीरो दसमलो तीन च्छ सेंटी मीटर ठीक है अब जितने मान दिये गए था हमने यहां पे लिख दिया अब आपको क्या करना है सेम प्रोसेस दोस्तों स फुजा है समनांतर क्यू आरके है या नहीं है यहीं आपको बताना है ठीक है तो चलिए अब हम हल करते हैं हल करने को अलब यहां लिखें त्रिभूज पी-ई-फ क्या हो समरूप हो त्रिभूज पी-क्यू-पी-क्यू-आर के तब तब आप क्या करेंगे ध्यान दीजिए जब त्रिभूज पी-ई-फ समरूप हो त्रिभूज पी-क्यू-आर के तब आप क्या करेंगे यहां पे आपको क्या करना होगा ध्यान दीजिए जो छोटी भूजा है उसको आप कहां लिखेंगे उपर तो देखिए यह क्या ह पी इसको कहा लिखना आपको उपर तो जैसे दूसरा कुछ लिख देना है तो आप पी लिखे फिर एक्यू की रूप में मान नहीं दिया है यहां फिर दिया पीक्यू की रूप में मान ताप पीक्यू लिखिए ठीक है सम रूप बनाई यह उसका रूप समा जैसे रूप जिस पान ठीक है उसके बाद अब अबढ़ने के लिखें is p अब लिखने के बाद नीचे फिर लिखेंगे ध्यान दीचे जो आप कामान होगा वो यहां से पी और ऑर के दूसरा तो यह हम इस से सलय एक वह पूरा लिएत तो इस तरह भी नीचे पूरा लिया जाये गाई आप पी आर कमांद दिया पूरा ली आधी यहां लिख दीज़े ooh रहर निगदी अब पी इतोदी कमांद कितना दिया है 0.18 दिए पीक्यू तो पीक्यू कमांद जो दिया गया है आपका एक दसमलो दो आठ बराबर पी एफ तो पी एफ का मान जो दिया गया कितना दिया गया जिरो दसमलो तीन छ बटे पी आर तो पी आर का मान कितना है दो दसमलो पांच छ टीक है इतना करने के बाद आपको क्या करना देखिए दसमलो के बाद दो अंख है यहां भी दसमलो के बा लोग बराबर दिखें ऊपर नीचे हमेशा 12 को क्या करना चाहिए काड़ देना चाहिए तो बचेगा ऊपर क्या उपर हो जाएगा आपका 18 सांफ कि नीचे बचेगा 128 पिर बराबर मिधर कितना उपर वचेगा 36 और नीचे कि इतना बचेगा छोचाओंसट इतना सोंजा फिर पराबर कॉछ इनलगा इधर कितना है यह दिखे चार नौइयां चार स्काटेंग चार चार चौबीज एक बचे का चार चौविश सोल ला तो उपर कितना बचा नो और नीचे कितना बचा 64 तो इधर भी 9 बटा 64 इधर भी कितना आगया 9 बटे 64 दोनों तरब 9 बटे 9 64 9 बटे 64 आया है तो जो आता हम कह सकते है जो इफ भुजा है क्यू आर के क्या है समानतर है ठीक है तो लिख दीजे यहां पे अता कि आता हमी आप क्यक्य ऑफ भुजा 2008 क इसी समानतर है ठीक है यहां लिख दीजे इसा कि धुजा 2000-20条 जक्तितना ही तो कारे लगा है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ने किया तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि इस पर आपका पूरा कोर्स मिलेगा दोस्तों पूरा मैं गारांटी लेता हूं पूरा कोर्स कराने का ठीक है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और सा हिन जय भारत